हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे CGL 2021 परीक्षा में पूछे गए इंपॉर्टेंट GK QUESTIONS के बारे में, जो कि जीके के हर एक सेगमेंट से रिलेटेड हैं। और ये सभी क्वेश्चन LATEST PATTERN पर बेस्ड हैं और आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का सबसे पहला और important question related to geography. तो पहला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन उष्णकटिबंधीय महासागरों में पाए जाने वाले द्वीपों का एक समूह है जो प्रवाल भित्तियों और एक केंद्रीय गर्त से बना है? देखिए, ये ओशियनोग्राफी से रिलेटेड क्वेश्चन है हमारा और हम जियोग्राफी के अंतर्गत फोर मेजर यूनिट में जियोग्राफी को पढ़ते हैं, जो हमारी वर्ल्ड जियोग्राफी है, जिसमें आपकी ओशियनोग्राफी, जियोमॉर्फोलॉजी, उसके अलावा जो क्लाइमेटोलॉजी है और जो कॉस्मोलॉजी है। तो इन चार मेजर यूनिट्स में ही हम वर्ल्ड जियोग्राफी को पढ़ते हैं। और ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ओशियनोग्राफी का, यानी जो चार आप ऑप्शन देख रहे हैं ये चारों एक प्रकार से ओशियन से ही रिलेटेड है, समुद्र से ही रिलेटेड ये संरचनाएं हैं जिनके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम अगर बात करें यहाँ पर इस क्वेश्चन के सही आंसर की, तो वो होगा हमारा एटॉल। तो एटॉल सही आंसर होगा। अब लेकिन ये एटॉल होता क्या है, तो देखिए ऊपर भी लिखी हुई है, लेकिन ये थोड़ी सी टफ भाषा लिखी हुई है कि जो महासागरों में पाए जाने वाले द्वीपों का समूह है जो प्रवाल भित्तियों और केंद्रीय गर्त से बनता है। तो देखिए, जो कोरल रीफ होती हैं उन्हें ही हम प्रवाल भित्ति कहते हैं आ, हिंदी में। तो कोरल रीफ ही बेसिकली ये एक होता है जो एटॉल होता है, और ये रिंग शेप संरचना होती है। अभी हम इमेज के माध्यम से भी देखेंगे। तो रिंग शेप संरचना होती है। उससे पहले हमको समझना होगा सी माउंट और ग्योट्स के बारे में, या जिसे हम ग्योट कहते हैं, और सी माउंट क्या होता है। तो देखिए, जो वोल्केनो होते हैं, जैसे आप वोल्केनो देखेंगे स्थल में, उसी प्रकार से समुद्र के अंदर भी वोल्केनो होती हैं और उनमें जब इरप्शन होता है तो वहाँ पर जो लावा निकलता है उसी के जमने से फिर समुद्र के अंदर भी पहाड़ पाए जाते हैं, यानी माउंटेन पाए जाते हैं, चोटियाँ पाई जाती हैं। तो उसी प्रकार से जो सी माउंट होता है वो आ, समुद्र के अंदर पाया जाने वाला पर्वत ही होता है। इस प्रकार से वहाँ पर सी माउंट पाया जाता है और ये आपका जल भरा हुआ है। और फिर देखिए, सी माउंट और जो ग्याट होता है उसमें ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है। इसी को आप समतल कर देंगे, यानी जब अपरदन की वजह से ये मेजनुमा आकृति हो जाती है, यानी यही जो आपका सी माउंट है ये एक मेजनुमा आकृति में परिवर्तित हो जाता है। एक यानी माउंट से इसकी जो संरचना है परिवर्तित होकर एक मेजनुमा हो जाती है, तब इसे हम क्या कहते हैं, तब इसी संरचना को हम ग्याट कहते हैं। उसके अलावा जो बात करें अगर हम लेगून की, तो लेगून हमारी एक प्रकार से लेक ही होती है, यानी जैसे समुद्र वाला एरिया है और उससे कुछ वाटर यहाँ पर आकर अलग इकट्ठा हो गया तो उसे हम लेगून लेक कहेंगे। और इस प्रकार की लेक को हम लेगून लेक कहते हैं, जैसे कि हमारी चिल्का लेक है।
तो चिल्का लेक जो यानी बे ऑफ बंगाल है, बंगाल की खाड़ी से ही जो कुछ जल अलग होकर एक झीलनुमा संरचना बन गई, तो इसीलिए उसको हम लेगून लेक कहेंगे, क्योंकि उसमें जो जल है वो समुद्र का ही जल है। उसके अलावा एक प्रकार की और लेक होती है, उसे हम एटॉल यानी एटॉल लेगून लेक कहते हैं, और ये आपको समुद्र के बीच में ही देखने को मिलेगी जहाँ पर एटॉल संरचना पाई जाती है। तो एटॉल भी इस प्र, एक प्रकार से आप ये कह सकते हैं कि ये सभी जो चारों नाम हैं एक दूसरे से ही रिलेटेड हैं और इमेज के माध्यम से हम इनको अच्छी तरीके से देखते हैं। तो आप देखिए यहाँ पर देख सकते हैं ये है आपका वोल्केनिक आइलैंड, उसके अलावा फिर सिंकिंग आइलैंड, और ये आपकी ग्यॉट संरचनाएं देख सकते हैं आप, मेजनुमा आकृति है। उसके अलावा फिर ये बैरियर रीफ है और ये आपकी लेगून लेक है और ये आपकी एटॉल संरचना है, रिंग शेप संरचना है और बीच में यहाँ पर जल भरा हुआ होता है, क्योंकि ये जो आइलैंड होता है ये नीचे सिंक कर जाता है, डूब जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पर एक रिंग शेप संरचना बन जाती है और उसको ही हम एटॉल कहते हैं। तो अब आप निश्चित तौर पर अच्छी तरीके से समझ गए होंगे कि जो चारों नेम हैं वो किस किस प्रकार से होते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, निम्न में से कौन सी घटना 1919 से पहले घटित हुई थी, यानी 1919 से कौन सी घटना पहले घटी थी। तो देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन जब आपसे पूछे जाते हैं ये आपका पूरी तरीके से यूपीएससी मोड बन जाता है, क्योंकि इसमें चारों ऑप्शन के बारे में आपको पता होना चाहिए, वरना आप इस क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाएंगे। तो देखिए आप जो चारों घटनाएं दी गई हैं उनमें कौन सी घटना 1919 से पहले घटी है ये आपको बताना है। तो सभी के सन हम आपको बताते हैं। देखिए जो चौरी चौरा कांड है ये आपका हुआ था फरवरी 1922 में, तो ये तो 1919 के बाद की घटना हुई, तो ये सही आंसर नहीं होगा। उसके अलावा फिर जो बंगाल का विभाजन है, एक और क्वेश्चन बंगाल विभाजन से रिलेटेड हमने पढ़ा था पिछली क्लास में, तो बंगाल का विभाजन हुआ था 1905 में। फिर आता है गांधी इरविन समझौता और ये हुआ था 1931 में। उसके अलावा कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हुआ था 1929 में और इसी अधिवेशन में ही पूर्ण स्वाधीनता की मांग की गई थी, पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी, तो वो लाहौर अधिवेशन ही था कांग्रेस का। अब इसमें देखिए 1919 से पहले की कौन सी घटना है, तो वो है बंगाल का विभाजन। तो जो बंगाल का विभाजन है वो किया गया था 1905 में और ये 1919 से पहले घटित होने वाली घटना है। और 1919 को एक महत्वपूर्ण घटना हुई थी अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड। तो आपसे यहाँ पर जो पहले घटना पूछी गई है तो वो होगी बंगाल का विभाजन। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन भारत के निम्नलिखित में से किस ऋषि ने मीमांसा सूत्र लिखा था? तो ये एक प्रकार से बुक है मीमांसा सूत्र और इसको लिखा था जो हमारे ऋषि थे वो थे जैमिनी। तो जैमिनी के द्वारा लिखी गई थी मीमांसा सूत्र। अगला क्वेश्चन है, सोडियम पराक्साइड के एक अणु में कितने सोडियम परमाणु होते हैं? तो आपसे पूछा गया है कि जो सोडियम परऑक्साइड होता है इसके एक अणु में कितने सोडियम परमाणु होते हैं? तो वो होते हैं दो, यानी इसका सही आंसर होगा दो। अगला क्वेश्चन है, सांगकेन का एक पर्व है, यानी किन लोगों का एक पर्व है? सिखों का, ईसाइयों का, जैनों का या बौद्धों का? किन का एक पर्व है सांगकेन पर्व? तो जो सांगकेन पर्व है ये बौद्ध धर्म से रिलेटेड है और बौद्धों का ही एक पर्व है सांगकेन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की प्रस्तावना में गणराज्य शब्द से पहले नहीं आता है? तो देखिए, एक प्रभुत्व संपन्न गणराज्य बनाने के लिए, यानी ये जो शब्द है, जिस शब्द के बारे में आपसे पूछा जा रहा है वो गणराज्य शब्द से बाद में ही आता है। आपने जब प्रस्तावना पढ़ी होगी तो वहाँ पर आपने यानी उसी प्रस्तावना से ही रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, क्योंकि जो बाकी शब्द हैं वो सभी गणराज्य से पहले आते हैं और कौन सा शब्द पहले नहीं आता, यानी कौन सा शब्द बाद में आता है, ये आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पर संप्रभु, लोकतांत्रिक और समाजवादी ये सभी गणराज्य के पहले आते हैं और यहाँ पर जो आपका सही सब आंसर है वो है संघीय। तो जो संघीय शब्द है ये भारत की जो संविधान की प्रस्तावना है उसमें गणराज्य शब्द के बाद आता है। थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन था बट आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस वाद्य यंत्र को मंगल वाद्य के नाम से भी जाना जाता है? देखिए, किस वाद्य यंत्र को मंगल वाद्य कहा जाता है, यानी बेसिकली विवाह संबंधों में इसे एक मांगलिक कार्यक्रम में यूज किया जाता है मंगल वाद्य, और वो है आपका सहनाई। तो आपने देखा भी होगा जो आपके घर में शादी आदि के जो कार्ड आते हैं उनमें भी सहनाई बनी हुई होती है, इस प्रकार से कुछ लिखा हुआ होता है सहनाई वादन से रिलेटेड। तो सहनाई ही एक ऐसा वाद्य यंत्र माना जाता है जिसे मंगल वाद्य के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला विकास बैंक था? तो पहला विकास बैंक कौन था भारत का? तो वो था भारतीय औद्योगिक वित्त निगम। तो ये जो बैंक है यही भारत का पहला विकास बैंक था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन आर्थ्रोपोडा का उदाहरण है, यानी कौन आर्थ्रोपोडा संघ से रिलेटेड है? तो बात करें अगर हम आर्थ्रोपोडा संघ की, तो ये प्राणी जगत का सबसे बड़ा संघ है, यानी सबसे ज़्यादा जो जीव जंतु कीट यानी जो भी कीड़े मकोड़े हैं वो इस संघ में ही सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। तो प्राणी जगत का सबसे बड़ा संघ है कौन? आर्थ्रोपोडा। सबसे बड़ा संघ कौन सा है? आर्थ्रोपोडा है। और इस संघ के जो भी जीव होते हैं उनका जो शरीर है वो सिर, वक्ष और उदर में बटा हुआ होता है। और इसके प्रमुख जो जीव हैं उनमें आपका मकड़ी है, तितली है, ये सभी जो जीव जंतु हैं वो आते हैं आर्थ्रोपोडा के अंदर। इन चारों में आपको बताना है। तो यहाँ पर सही आंसर होगा बिच्छू। तो बिच्छू आर्थ्रोपोडा संघ का एक जीव है। बाकी केचुआ, हुकमार्म या जो खून चूसने वाली जोंक है, ये सभी दूसरे संघ से रिलेटेड जीव हैं। अगला क्वेश्चन है, अल्लादी कृष्णस्वामी अय्यर भारत की संविधान सभा की के अध्यक्ष थे, यानी किस समिति के अध्यक्ष थे? तो देखिए कई सारी समितियों का गठन किया गया जब संविधान सभा के दौरान, और इसमें आपसे पूछा जाता है जो पूछा जा रहा है जो अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर थे, ये संविधान सभा की किस समिति के अध्यक्ष थे? तो यहाँ पर सही आंसर होगा प्रत्यय पत्र समिति। तो जो प्रत्यय पत्र समिति थी उसके अध्यक्ष थे अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर। तो ये हमारे आज के इंपॉर्टेंट टेन क्वेश्चन थे और इनसे रिलेटेड पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल होगी, वहाँ से आप उस आ, उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। और इसी प्रकार से आप चैनल से जुड़े रहें और डेली बेसिस पर हम टेन टू ट्वेल्व क्वेश्चन डिस्कस करते हैं रिलेटेड टू LATEST PATTERN और जो भी एग्जाम रिसेंटली हुआ है उसी से रिलेटेड ये सभी क्वेश्चन है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।